जय माता दी दोस्तों, Santosh Dehati Recipe में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे दो प्याजा मशरूम। तो इस तरह से हमारा मशरूम तैयार होगा, दो प्याजा। तो कितने शानदार लुक में तैयार होगा। तो अगर हमारे वीडियो में नए हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से पहुंचे। तो इस तरह से हमारा मशरूम तैयार होगा। तो चलते हैं गाइस बनाने की ओर। तो हम गाइस चार सौ ग्राम हमने पनीर लिए, वो मशरूम लिए है, चार सौ ग्राम मशरूम। इसको आप गर्म पानी में अच्छी तरह से धो ले, साफ कर ले। तो सारे मशरूम को इस तरह से कटिंग कर ले, देख लीजिए। तो मशरूम कटिंग करने के बाद गाइस हमारे सारे मशरूम कटिंग हो चुकी है। तो हम चलते हैं एक पैन में हमने दो मीडियम कंछुल से, जो दाल से दाल वाला कंछुल होता है उसी से दो कंछुल हमने तेल डाले हैं इस तरह। तो हम इस प्याज को इस तरह से फ्राई करके इसी तरह से प्याज को कटिंग करना है। तो इस तरह ब्राउन लाल होने पर इस प्याज को हम निकाल लेंगे। तो हम इसको रख देंगे। तो हम कब यूज करेंगे दिखाएंगे। तो हमने इसमें तेज पत्ता डाल दिए हैं और खड़े साबुत गरम मसाले डाल दिए हैं। तो जब तक जीरा लाल हो जाए तो हम इसमें लाल मिर्च डाल दिए हैं खड़े इस तरह। तो हमने कुछ लहसुन के कलियां डाले हैं, कम से कम दस से पंद्रह बीस इस तरह देख लीजिए। तो इसमें हम बारीक कटे हुए प्याज को भी डाल देंगे इस तरह। तो प्याज प्याज को हमको अच्छी तरह ब्राउन होने तक अच्छी तरह से भूनना है। तो इसमें हम कुछ अदरक के टुकड़े इस तरह से घिस डाल देंगे, देख लीजिए। तो आप चाहे सील पे पीस के या मिक्सर में भी पीस को यूज कर सकते हैं। तो ब्राउन हो गया है हमारा प्याज इस तरह देख लीजिए। तो हम इसमें कटे हुए मशरूम को डाल देंगे इस तरह। मशरूम को डालने के बाद हम इसको थोड़ा चलाएंगे। तो गाइस हम इसको चलाएंगे और थोड़ा चलाने के बाद हम इसमें कुछ और भी सामान ऐड करेंगे। तो देखिए हम थोड़ा सा दही डाल रहे हैं। आपके पास दही नहीं हो तो मलाई भी डाल सकते हैं। तो हम एक चम्मच थोड़ा मसाले डाल रहे हैं पीसे हुए जो आते हैं, और एक चम्मच हमने धनिया के पाउडर डाल दिए हैं और आधा चम्मच हम हल्दी को डाल रहे हैं इस तरह देख लीजिए। तो ये सब सारे हमारे मसाले हैं और हम थोड़ा सा मरीच के पाउडर डाल रहे हैं, देख लीजिए। और हमने तीन टमाटर मीडियम साइज के इसके पेस्ट हम तैयार करके इसको भी डाल दे रहे हैं इस तरह। तो उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से कम से कम हमको पाँच मिनट तक भूनना है, जब तक हमारे मसाले तेल न छोड़ने लगे।
तो हम थोड़ा इसमें डालेंगे लाल मिर्च काश्मीरी वाला, ये तीखा नहीं होते क्यों, कलर के लिए होते हैं। तो इस तरह से हम भूनेंगे। तो गाइस हमारे पाँच मिनट होने वाले हैं। तो देख लीजिए हमारे मसाले तेल भी छोड़ने लगे। तो एक चम्मच हम स्वाद अनुसार नमक डाल दे रहे हैं इस तरह। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी यूज करना जब आप लोग बनाएंगे। तो हर घर में कुछ अलग हिसाब से खाते हैं नमक। तो हम एक गिलास पानी इसमें डाल दे रहे हैं, देख लीजिए। तो हमेशा हमारा इस तरह का ग्रेवी तैयार हो। अगर आपको और भी ग्रेवी चाहिए तो बट आप और भी पानी यूज कर सकते हैं। तो हम कुछ इस तरह काजू के टुकड़े लिए हैं, कम से कम दस से बारह पीस, देख लीजिए। तो इसको हम पीस के इसमें डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर न हो आपके पास तो न भी डाले तो कोई फर्क नहीं, बट अगर डालेंगे तो अच्छा लुक तैयार होगा। तो हम इस काजू को पीस कर इस तरह डाल रहे हैं, देख लीजिए। इसके बाद हम क्या यूज करेंगे आपको दिखाएंगे। जो हम प्याज को फ्राई करके रखे थे पहले, उसको भी डाल के इस तरह हम सारे सब्जियां को मिक्स करेंगे। तो प्लस हमारे सब्जी पक ही चुके थे, तो इसको भी डाल के हम थोड़ा इस तरह तैयार करेंगे। तो गाइस हमारा सब्जी तैयार है, हम गैस को बंद कर दिए हैं। तो गाइस हमारा इस तरह का एकदम दो प्याजा मशरूम तैयार है, एकदम अच्छे क्वालिटी में, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो ऐसे आप बनाइए। इस तरह से प्लेटिंग हमारा हो रहा है, देख लीजिए। एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप बार बार बनाओगे। तो ऐसे वीडियो को रखने के लिए प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और आप हमारे वीडियो को आसानी से लग सकते हैं। तो अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना और प्यारा सा कमेंट करना। तो गाइस ताकि हमको सपोर्ट मिले, तो आपको भी वीडियो रखने के लिए हमसे जुड़े रहे। और अच्छा लगे हमारा वीडियो तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय।